हेलो एंड welcome, आप सभी का स्वागत है current affairs daily by knowledge hub. आज है 3rd February, तो आज से जुड़ी जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है वो हम लोग इस लेक्चर में जान लेते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर ले ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट current affairs की Videos आपसे कभी मिस ना हो जाए। और अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर चुका हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर। सबसे पहली है, मिनिस्ट्री ऑफ हेवी इंडस्ट्रीज़ ने नोटिफाई किया है कि उनकी जो कैपिटल गुड्स की जो स्कीम है उसकी फेज़ टू अभी स्टार्ट करेंगे कहकर। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है क्या कि मिनिस्ट्री ऑफ हेवी इंडस्ट्रीज़ इन्होंने क्या नोटिफाई किया है, जो स्कीम चल रही थी जो कैपिटल गुड्स के ऊपर है उसकी फ़ेज़ टू अभी स्टार्ट किया जाएगा। इसी, इसमें इतना ही है। और आगे आपको जानना है तो ये जो, अ, स्कीम्स के अंदर में क्या-क्या चीज़ें हैं तो आप यहाँ से जान सकते हैं। जैसे कि इसके अंदर सिक्स कंपोनेंट्स हैं, अ, जैसे कि टेक्नोलॉजी के थ्रू कुछ, अ, इनोवेशन पोर्टल्स बनानी हो और सेटिंग कुछ सेटअप करना हो, जैसे सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई है। ये इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है इसलिए मैं इसको इग्नोर कर रहा हूँ। तो इम्पोर्टेंट ये हो जाता है कि मिनिस्ट्री ऑफ हेवी इंडस्ट्रीज़ जो है उसकी यूनियन मिनिस्टर कौन है, तो वो है डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब बात करते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर कि रसिया ने डिलीवर किया है इनिशियल बैच ऑफ सेवेंटी थाउजेंड जो ए के टू ज़ीरो थ्री जो राइफल्स है उसका अभी, अ, डिलीवरी हो चुका है। जो इनिशियल बैच है उसका सेवेंटी थाउजेंड जो हम लोग ऑर्डर किए थे, अ, अब मतलब टोटल हम लोगों ने ऑर्डर किया था सिक्स लाख सेवेंटी थाउजेंड राइफल्स, जिसमें से अभी कितने आ गए हैं सेवेंटी थाउजेंड, अ, के आसपास जो राइफल्स है वो आ चुके हैं। किसके पास? इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के पास। अब इंडियन आर्म्ड फोर्सेस इसके अंदर क्या क्या आती है? इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स, मिलिट्री, ये सारी चीज़ें इसी के अंडर में आती है। तो आपको इस चीज़ को ध्यान देना है। बात कर लेते हैं, आया है रसिया बात बीच में, तो रशिया के बारे में जान लेते हैं। रशिया का कैपिटल है मॉस्को और प्रेसिडेंट है यहाँ के व्लादिमीर पुतिन। यहाँ का करेंसी है रशियन रूबल। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगली न्यूज़ है world's largest canal rock, canal lock जेसुलिस इजमुद्दीन, ये नामक जो, अ, चीज़ है, अ, कैनल है, इसे इनॉग्रेट किया गया है इजमुद्दीन, इजमुद्दीन जो जगह है नेदरलैंड्स में। ठीक है, तो ये आपको ध्यान देना है कि देखिए यहाँ पर की इम्पोर्टेंट फैक्ट्स कुछ हैं, जैसे कि वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कैनल जो कि कहाँ पर बन रही है, जिसुलिस इजमुद्दीन ये नामक, अ, जो कैनल है ये बन रही है कहाँ पर, इजमुदेन, ये नीदरलैंड में है, ठीक है। तो इस इतने चीज़ें आपको ध्यान देना है। बात कर लेते हैं ये किसके द्वारा किया गया है, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं ये एक स्मॉल सिटी पोर्ट है, जहाँ पोर्ट ऑफ एम्स्टर्डम जो कि नीदरलैंड में है, वहाँ पर ये इनॉग्रेट किया गया है। और ये किसके द्वारा किया गया है? विलियम अलेक्जेंडर जो डच किंग है उनके द्वारा। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगली बात करें तो दुबई ने लॉन्च किया है world's first hydrogen powered flying boat, जिसका नाम है द जेट। ये फ्लाइंग बोट मतलब ये हवा में नहीं चलेगी, बट क्या है कि जो पानी है, पानी की सतह पे एक बोट टाइप की रहेगी जो कि चलती रहेगी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब ये किस चीज़ से बनी है? हाइड्रोजन पावर्ड है, ठीक है। और ये किसने लॉन्च किया है? दुबई ने लॉन्च किया है। तो यहाँ पर भी कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स है, आपको वो जानना है। क्यों ये सारी चीज़ें क्यों हो रही है कि जो कि कॉप ट्वेंटी एट जो होने वाला है वो कहाँ पर होगा? दुबई में होगा। अब कॉप ट्वेंटी सेवन आप सभी को पता होगा लास्ट टाइम हुआ था, कहाँ हुआ था ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। लेकिन कॉप ट्वेंटी एट कहाँ पर होगा? वो दुबई में होगा ट्वेंटी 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 थ्री में। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला है आरबीआई के जो bank not non food credit growth जो है वो इंक्रीज़ हुआ है nine point three percent. Nine point three percent कब? दिसंबर ट्वेंटी वन में। तो ये चीज़ें आपको उतनी स्टैट्स आपको ध्यान में नहीं रखना है, बट हाँ जान लीजिएगा कि ये किस चीज़ के लिए है, नॉन फूड क्रेडिट ग्रोथ, जो कि sectoral deployment of bank credit, ये जो ये जो चीज़ है इसके नॉन फूड क्रेडिट जो रजिस्ट्रेशंस की ग्रोथ है वो 9.3 परसेंट से बढ़ी है, ठीक है, दिसंबर 2020 में। अब यहाँ पर कुछ फैक्ट्स दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। जो ग्रॉस टोटल ओवरऑल देखा जाए तो वो 9.2 परसेंट बढ़ी है 2021 में, और पिछले ईयर में देखा जाए तो 6.6 बढ़ी है। अब इसका कुछ डिविजन्स है, जैसे कि फूड क्रेडिट हुआ, नॉन फूड क्रेडिट हुआ। नॉन फूड क्रेडिट अभी हम लोग बात किया 9.3, और फूड क्रेडिट में कितना हुआ, माइनस फोर पॉइंट टू हुआ है, ठीक है। और एग्रीकल्चर और एलाइड एक्टिविटीज़ में 14 परसेंट की ग्रोथ जो कि सबसे ज़्यादा है। इंडस्ट्रीज़ में देखा जाए तो 7.6 और सर्विसेज में 10.8 और पर्सनल लोन की जो सेक्टर है उसमें 14.3 की इंक्रीमेंट हुई है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको उतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, बट हाँ जानना ज़रूरी है। अगला है वेदांता, जो कि एक कंपनी है वेदांता लिमिटेड, उन्होंने टाई अप किया है यूनियन bank ऑफ इंडिया के साथ ऑलमोस्ट एट थाउजेंड करोड़ का एक डील जो है एक फैसिलिटी बनाया जाएगा तो take over majority of syndicated facility. ठीक है, ये जो सिंडिकेटेड फैसिलिटी है इसको हंड्रेड परसेंट यानी मेजॉरिटी ऑफ जो स्टेक है वो ले लिया जाएगा। वेदांता लिमिटेड, आपको फिर से ध्यान दीजिएगा, वेदांता लिमिटेड जो है उन्होंने टाई अप किया है किसके साथ, यूनियन bank ऑफ इंडिया के साथ, ताकि जो सिंडिकेट फैसिलिटी है उसकी मेजॉरिटी टेक ओवर करने के लिए। कितने रुपए में, एट थाउजेंड करोड़ के रुपए में। ठीक है, इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब बात कर लेते हैं वेदांता लिमिटेड के बारे में। तो ये एक इंडिया की मल्टीनेशनल माइनिंग कंपनी है और इसके प्रेजेंट टाइम में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं सुनील दुग्गल और हेडक्वार्टर्स की बात करें मुंबई महाराष्ट्र में है। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगली है स्टेट bank ऑफ इंडिया और टाटा पावर, इन दोनों ने मिलकर पार्टनरशिप किया है ताकि ये जो सोलर प्रोजेक्ट्स होते हैं उसको फाइनेंस करने के लिए। ठीक है, तो इतनी चीज़ें, ये चीज़ें आपको थोड़ी ज़्यादा ध्यान देनी है क्योंकि ये जो सोलर प्रोजेक्ट, ग्रीन एनर्जी, ये सारी चीज़ें हैं, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती हैं। ठीक है, तो ये सब कब हुआ है, थर्टी फर्स्ट जैन को हुआ था ये सारी चीज़ें कि स्टेट bank ऑफ इंडिया ने टाटा पावर सोलर सिस्टम इनके साथ एक डील किया, एक पार्टनरशिप किया ताकि फाइनेंस कर सके वो सोलर प्रोजेक्ट्स में। अब एसबीआई क्या करना है, वो भी एक सेटअप कर रहा है डेडिकेटेड सेंट्रलाइज्ड प्रोसेसिंग सेल, जिसका नाम है सूर्य शक्ति सेल। ये कहाँ पर हुआ होगा, एक बैलेड एस्टेट है जो कि मुंबई महाराष्ट्र में, वहाँ पर। अब ये सारी चीज़ें आपको ध्यान इसलिए देना है कि जो कॉप ट्वेंटी सिक्स जो हुआ था उसमें हम लोगों ने बात किया कि कार्बन फुटप्रिंट को ग्लोबल मतलब सारे लोग मिलके ये डिसाइड किए जो जो कार्बन फुटप्रिंट होता है उसे रिड्यूस करना है। तो ये कॉप ट्वेंटी सिक्स कब कहाँ हुआ था ये मुझे आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, और कॉप ट्वेंटी सेवन वो भी कहाँ हुआ है वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो ये हो गई। अब इसमें क्या होगा, आप देखिए यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ये जो सेल है मैक्सिमम जो है वन मेगावाट तक का इसकी जो है कैपेसिटी ये कहा जा रहा है। अब बात कर लेते हैं स्टेट bank ऑफ इंडिया के बारे में। तो इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ है वो जुलाई फर्स्ट जुलाई 1955 में हुआ था और हेडक्वार्टर्स की बात करें मुंबई महाराष्ट्र में है। और इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर है वो है C S Setty, Ashwini Bhatia, Swaminathan J, Ashwini Kumar Tiwari, ये इनके मैनेजिंग डायरेक्टर है। और चेयरमैन की बात करें दिनेश कुमार खाजा, खारा, सॉरी माफ़ करिएगा, खारा। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है।
अगला है बैंक्स टू ट्रांसफ़र, यानी bank क्या है वो ट्रांसफ़र करने वाली है 15 जो एनपीए अकाउंट्स है। अब ये एनपीए का मतलब क्या है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो अकाउंट्स होते हैं उसमें ऑलमोस्ट 50,000 करोड़ जो है उसको ट्रांसफ़र किया जाएगा टू NARCL। अब ये NARCL का मतलब क्या है, जो national asset reconstruction company limited है उसको ये ट्रांसफ़र किया जाएगा फिनेंशियल ईयर 2022 में। तो ये थोड़ी सी इम्पोर्टेंट हो जाती है कि कौन सी bank ये, ये, ये जो स्टेटमेंट है ये किसने दिया है, स्टेट bank के जो चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है, जिसमें कहा जा रहा है कि जो 15 जो एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो अकाउंट्स हैं उसमें ऑलमोस्ट 50,000 से ज़्यादा क्रोर्स, 50,000 करोड़ से ज़्यादा वो ट्रांसफ़र किया जाएगा अभी। ठीक है, तो अभी बात कर लेते हैं ये NARCL इसके बारे में। तो ये क्रिएट किया गया था जो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर bank से, इन दोनों को कोलैबोरेशन में और इंडियन बैंक्स एसोसिएशन इनके साथ मिलकर ये सारी चीज़ें बनाई गई है ताकि जो एनपीए होती हैं उसे कंट्रोल कर सके, उसके ऊपर थोड़ी सी मॉनिटरिंग कर सके। तो, तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है, ठीक है। अगला है इंडिया की जो इकोनॉमी है वो 6.6 के साथ वो घट घटने वाली है, ये कहा गया है एनएसओ को डेटा के साथ। अब ये एनएसओ कौन है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, उनके डेटा के अनुसार ये कहा गया है कि जो इंडिया की जो इकोनॉमी है वो 6.6% के साथ यानी 2020 और 2021 की जो पीरियड है उसमें 6.6% वो घट सकती है, ये कहा गया है उससे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। तो ये जो ministry of statistics and programme implementation इसके बारे में बात करें तो इसके जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है वो है राव इंद्रजीत सिंह, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान देनी है। अगला है BEL यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है किसके साथ, हाइपरसन सॉरी हाइपरियन ग्लोबल ग्रुप के साथ। इनके साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है ताकि जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो डिवाइसेस होते हैं उसको सप्लाई करने के लिए इन यूएस मार्केट, ठीक है। तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड इन्होंने क्या किया है, पार्टनरशिप किया है और एग्रीमेंट साइन किया है किसके साथ, हाई हाइपरआयन ग्लोबल लिमिटेड इनके साथ, ताकि जो मैन्युफैक्चरिंग है और सप्लाई है किस चीज़ का, इंटरनेट ऑफ थिंग्स की जो डिवाइसेस है उसके बारे में, ये कहाँ पर सप्लाई हो सकता है यूनाइटेड स्टेट्स की मार्केट में। अब बात कर लेते हैं बी ई एल के बारे में, तो इसके जो सी एम डी यानी चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर है और डायरेक्टर की बात करें जो आनंदी रामालिंगम ये है और इसकी एस्टाब्लिशमेंट हुआ था एट नाइनटीन फिफ्टी फोर में और हेडक्वार्टर्स की बात करें बेंगलुरु कर्नाटका में। और बात कर लेते हैं हाइपरसन ग्लोबल ग्रुप के बारे में, तो इनके जो सीईओ हैं वो है निक ट्यूडेबेकर ट्यूडेबेकर और हेडक्वार्टर्स की बात करें टेक्सास यूनाइटेड स्टेट्स में है। अगली न्यूज़ के ऊपर बात करते हैं पी आर सीरेस जो हैं उन्होंने इंडिया के फर्स्ट मैन बन चुके हैं जो कि world games athlete of the year की जो अवार्ड है उसे पाने वाले। फिर से बताता हूँ, ये जो पी आर पी आर का मतलब कुछ और नहीं है, परत्तु रविंद्रन जो श्रीजेश, ये उनके फुल नेम है, परत्तु रविंद्रन श्रीजेश। इन इन्होंने इंडिया के पहले मैन बन चुके हैं जो कि world games athlete of the year twenty जो अवार्ड है उसे जीतने वाले। ठीक है, तो बाकी अगर आपको कुछ इस इनके बारे में या फिर कुछ इस अवार्ड के बारे में जानना है तो आप यहाँ से जान सकते हैं। ओके, अगली न्यूज़ पे बढ़ते हैं। पोर्चुगल जो जगह है वहाँ के पीएम एंटोनियो कोस्ता जो है ये फिर से इलेक्ट हुए हैं एज एब्सोल्यूट, मतलब फिर से इलेक्ट हुए हैं एज प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, और ये एब्सोल्यूट मेजॉरिटी के साथ ये जीते हैं। अब बात कर लेते हैं ये एंटोनियो कोस्ता के बारे में, तो ये टोटल इस देखिए two twenty two thirty seats जो थे उसमें से वन वन सेवन के सीट्स यानी वन वन सेवन सीट्स के साथ मेजॉरिटी के साथ इन्होंने जीता है। अब ये कहाँ के पीएम है? पोर्चुगल के। तो बात कर लेते हैं पोर्चुगल के बारे में, तो पोर्तुगल nineteen forty forty sorry fourteen ninety eight में पोर्चुगल के एक ट्रैवलर थे वास्को डी गामा, इन्होंने कालीकट जो कि इंडिया के कालीकट है, जो कि मालाबार कोस्ट के पास में है, वहाँ पर विजिट किया। वो पहले इंसान थे। और 1503 में बात करें तो फर्स्ट पोर्तुगीज़ फोर्ट जो कि एस्टाब्लिशमेंट किया गया था कोचिन, जो अभी हम लोग कोची कहते हैं, वहाँ पर जो कि केरला में है। अब बात करें यहाँ के प्रेसिडेंट के बारे में तो मार्सेलो रेबेलो डिसूजा ये वहाँ के प्रेसिडेंट है। और कैपिटल की बात करें लिस्बन, और करेंसी है यूरो। और यहाँ के पीएम कौन है? अभी मैंने बताया एंटोनियो कोस्ता। ठीक है, ये वो इंसान है। ठीक है, तो इनके बारे में अगर कुछ जानना है तो आप यहाँ से जान सकते हैं। आगे बढ़ते हैं।
एन वी वी एन, जिसका मतलब है ntpc विद्युत व्यापार निगम, इन्होंने एक्वायर किया है five percent stake in power exchange of India. ठीक है, तो पावर एक्सचेंज ऑफ इंडिया की जो कुछ परसेंट स्टेक, कितना फाइव परसेंट स्टेक किसने एक्वायर किया है? एन वी वी एन यानी ntpc विद्युत व्यापार निगम लिमिटेड, इनके बारे में। ठीक है, तो अब अगर आपको एन वी वी एन यानी ntpc विद्युत व्यापार निगम इनके बारे में अगर जानना है तो इन इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ तो 2002 में, और ये जो महारत्ना कंपनीज होते हैं उसमें से एक कंपनी है, एक लिमिटेड है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं ये जो पावर एक्सचेंज ऑफ इंडिया इसके बारे में, तो इसकी एस्टैब्लिशमेंट हुआ तो 2008 में, और ये इन, ए, इंडिया की first institutionally promoted power exchange है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। और अब बात कर लेते हैं एन वी वी एन की बात करूँ तो हम लोगों ने बात तो कर लिया। अब इसमें देखिएगा एन का मतलब है ntpc, तो अब ये ntpc के अंडर में आता है। तो बात कर लेते हैं ntpc के बारे में, तो इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 1975 में, और हेडक्वार्टर्स की बात करें न्यू दिल्ली जो कि दिल्ली में है, और इसके जो चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर है वो है गुरदीप सिंह। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगली पॉइंट हम लोग बात करते हैं जो एशियन गेम्स जो 2022 में होने वाला है उसमें 40 स्पोर्ट्स को फीचर होने वाला है, जिसमें क्रिकेट जो है वो ऐड कर दिया गया है। और ये कितने साल के बाद ऐड हुआ है? ऑलमोस्ट 11 साल के बाद ये क्रिकेट यानी क्रिकेट स्पोर्ट्स को ऐड किया गया है, किसमें? एशियन गेम्स 2022 में। अब ये जो एशियन गेम्स 2022 में जो हो रहा है वो नाइनटीन्थ एडिशन एडिशन है, ठीक है, जिसमें क्या होगा, मल्टी स्पोर्टिंग इवेंट है जो कि टेन से लेकर 25 सितंबर के बीच में ये हो, होगा। अब ये कहाँ पर होगा? जो चाइना में इस बार होने वाला है, जिसमें ऑलमोस्ट 40 स्पोर्ट्स खेला जाएंगे, जिसमें से ऑलमोस्ट 61 ऐसे सेवरल ओलंपिक स्पोर्ट्स होंगे, जिसमें से टी ट्वेंटी फॉर्मेट में क्रिकेट खेला जाएगा। और ये जो क्रिकेट है स्पोर्ट, ये 11 साल के बाद ऐड किया गया है, ठीक है। तो इतनी पॉइंट आपको ध्यान देनी है। अगला है एक बुक के बारे में, एम आर सहरेन, इन इनकी ऑथराइज्ड एक बुक है जिसका नाम है लास्ट अमोंग इक्वल्स। ये बुक की फ्रंट पेज है, तो आप थोड़ी ध्यान दे सकते हैं। इस बुक को किस के, मतलब किन के द्वारा ऑथर किया गया है? एम आर सहरेन। ये एक्चुअल में असिस्टेंट प्रोफेसर है यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड, यहाँ पर, यहाँ के एक असिस्टेंट प्रोफेसर है, जिन्होंने ये बुक लिखा है जिसका नाम है last among equals power caste and politics in Bihar's village. ये इस बुक की फुल नेम, फुल फॉर्म है, ठीक है, फुल नेम है, आप ये ध्यान दे सकते हैं। अगला है सीनियर एडवोकेट ए एस जी यानी additional solicitor general Rupinder Singh Suri, ये जो इंसान है इनका अभी निधन हो चुका है और ये सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं, एडिश जज नहीं एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ये रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के 2020 से, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान देना है और अगर आपको इनके बारे में कुछ डिटेल्ड में जानना है तो यहाँ से आप जान सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर। इंडिया की जो first ever season style book, एक बुक है जिसका नाम है the class of two two sorry two zero zero six यानी दो हज़ार छः, द क्लास ऑफ दो हज़ार छः, ये जो बुक है वो किसके द्वारा अभी रिलीज़ किया गया है, लिखा किसके द्वारा है, आकाश कंसल के बारे, ठीक है। आकाश कंसल ये नामक इंसान है, इनके द्वारा लिखा गया एक बुक है जिसका नाम है the class of 2006। Full full इसका बुक का नाम है sneak peek into the mid adventures of great Indian engineering life, ये बुक का पूरा नाम है, ठीक है। ये एक्चुअल में ये बुक जो है वर्चुअली लॉन्च किया गया है, one of the biggest book launch ceremony जो कि आईआईटी कानपुर दिल्ली टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी में हुआ है और ये इंडिया की पहली ऐसी बुक है, ठीक है। तो अब आपको अगली न्यूज़ पे हम लोग बढ़ते हैं। एनपीसीआई यानी national payment corporation of India, इन्होंने ऑब्जर्व किया है UPI safety and awareness week, कब से कब तक, फरवरी 1 से लेके 7 तक ये लॉन्च किया गया है। आप सभी को पता होगा कि यूपीआई की जो ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा अभी हो रही है, तो इसमें क्या होता है, बहुत सारा फ्रॉड एक्टिविटीज़ ये सारी होती रहती हैं। तो इन सारी चीज़ों को आ, सेफली और इसकी जो अवेयरनेस है उसे बढ़ाने के लिए फरवरी 1 से लेके 7 तक यानी एक वीक तक ये अवेयरनेस वीक रखा गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगले की अगली न्यूज़ के ऊपर बात करें, इंडियन कोस्ट गार्ड ने सेलिब्रेट किया है फोर्टी सिक्स राइजिंग डे जो कि फर्स्ट फरवरी को ये ऑब्जर्व किया जाता है। हर साल देखा जाए तो फर्स्ट फरवरी को क्या इंडियन कोस्ट गार्ड डे ये हर साल ऑब्जर्व किया जाता है। किस चीज़ के लिए? जो इंडियन कोस्ट गार्ड जो यानी जो जगह है, जो कोस्टल एरिया से इंडिया की, वहाँ पर जो भी तैनात होते हैं लोग, उन लोगों के उन लोगों को मोटिवेट करने के लिए और उन लोगों को ध्यान में ये दिन मनाया जाता है। और ये कितने भी है, फोर्टी सिक्स राइजिंग डे है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। सबसे पहले ये कब एस्टाब्लिशमेंट हुआ था? 1977 में। ये फर्स्ट टाइम इन, जो इंडियन कोस्ट गार्ड है इसे एस्टाब्लिशमेंट किया गया था। और इसको इंडियन कोस्ट गार्ड जो है बस ये किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया था? जो प्राइम मिनिस्टर मोरारजी देसाई थे उनके द्वारा ये चीज़ को इनॉग्रेट किया गया है। अब बात कर लेते हैं director general of Indian coast guard कौन है? पतानिया, ठीक है, वी एस पतानिया ये है। और हेडक्वार्टर्स की बात करें न्यू दिल्ली में है। और इनके जो मोटो है वो है व्यायाम रक्षमा, यानी जिसका मतलब है वी प्रोटेक्ट। अगली बात करते हैं पीएम मोदी, माफ़ करिएगा, पीएम मोदी ने एड्रेस किया है एनसीडब्ल्यू की जो थर्टीएथ फाउंडेशन डे है, जो कि थर्टी फर्स्ट जनवरी को हुआ है, उस चीज़ को। तो अब बात कर लेते हैं ये जो एनसीडब्ल्यू, इसका मतलब क्या है? यह है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन। ये इनकी जो थर्टीएथ फाउंडेशन डे है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी को, इस, इस साल थर्टी फर्स्ट जनवरी को ये सेलिब्रेट यानी एड्रेस किए थे। कौन? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। और इस बार की जो थीम थी वो थी सी द चेंज मेकर, ये इस बार की थीम है, ठीक है। तो इतनी पॉइंट आपको ध्यान देनी है। तो ये थी हम लोगों आज की यानी थर्ड फेब की इंपॉर्टेंट Current affairs. अगर आपको अच्छी लगी है तो आप ज़रूर लाइक करें, जिसमें आपको कोई चार्जेस नहीं लग, लगने वाला है। बेझिझक आप इसको लाइक कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप बेझिझक सब्सक्राइब करिए। इससे क्या होता है, मुझे मोटिवेट होगा, तो मैं ऐसे ही कंटिन्यूसली आप लोगों के लिए Current affairs की Videos प्रोवाइड करता रहूँगा। और साथ ही साथ अगर आपके अड़ोस पड़ोस में अभी कोई जान पहचान में स्टूडेंट्स है जो एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं और उनको Current affairs की ज़रूरत है तो आप उनको ज़रूर शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर और, और एंड में अगर आपको लेक्चर, इस लेक्चर की और इस आज के दिन की जो Current affairs की जो पीडीएफ है वो अगर आपको चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर सारी जितने भी Current affairs है उसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।